Good morning friends, welcome to study globe. दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल study globe में। आपकी सफलता हमारा संकल्प। दोस्तों जैसे कि सभी जानते हैं, हम डेली मंडे टू फ्राइडे सुबह साढ़े दस बजे दोस्तों GENERAL SCIENCE के इंपॉर्टेंट MCQ'S डिस्कस कर रहे हैं, जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। चाहे दोस्तों वो आपका एग्जाम SSC CGL का हो, CHSL का हो, CPO SI दोस्तों, NTPC Group D, आपका कोई भी अदर स्टेट एग्जाम हो। ठीक है दोस्तों, इस सेशन में दोस्तों हम प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, साथ में एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी कर रहे हैं, न्यूमेरिकल्स भी कर रहे हैं और साथ ही साथ क्वेश्चन के साथ थ्योरी भी पढ़ते हुए चल रहे हैं। ठीक है दोस्तों, जो आपके लिए दोस्तों बहुत हेल्पफुल होगा दोस्तों ये science का सेशन। दोस्तों आज इस सेशन का है सैंतीसवां दिन। ठीक है दोस्तों, चलिए बिना देरी करे दोस्तों आज का सेशन हम शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने ये है, जल्दी से आंसर करेंगे आप लोग। बताइए दोस्तों इसका आंसर क्या होगा। दिया सलाई के विनिर्माण के प्रयुक्त मूल तत्व हैं। बताइए दोस्तों इसका आंसर क्या होगा। The basic element used by manufacturing a match box. बताइए दोस्तों दिया सलाई बनाने के लिए किस तत्व का यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए बिल्कुल आपका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, फास्फोरस का यूज़ किया जाता है दोस्तों दिया सलाई बनाने के लिए। ठीक है दोस्तों, लेकिन मेरा क्वेश्चन आपसे ये है, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि लाल फास्फोरस का यूज़ करते हैं या सफ़ेद फास्फोरस का यूज़ करते हैं, बताइए दोस्तों दिया सलाई बनाने के लिए आप लाल फास्फोरस का यूज़ करेंगे या सफ़ेद फास्फोरस का यूज़ करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों आप करते हैं लाल फास्फोरस का यूज़। ठीक है, अगर आपसे कलर पूछ लिया जाए तो आप लोग लाल फास्फोरस आंसर करेंगे, क्योंकि दोस्तों सफ़ेद फास्फोरस होता है ये आपकी एयर से भी रिएक्शन कर लेता है। ठीक है दोस्तों, ज़्यादा रिएक्टिव होता है इसलिए इसका यूज़ नहीं किया जाता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर टू पर चलते हैं दोस्तों। और इससे पहले जिन्होंने भी सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया है तो आप लोग सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंडों में शेयर करें। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर टू का आंसर कीजिए जल्दी से। ऊनी कपड़े सूती वस्त्रों की अपेक्षा गर्म होते हैं क्योंकि वे, बताइए जो दोस्तों आपके ऊनी कपड़े होते हैं सूती वस्त्रों की अपेक्षा क्यों गर्म होते हैं, आंसर कीजिए। Woollen clothes are warm than cotton clothes because they, बताइए दोस्तों इसका आंसर क्या होगा। तो दोस्तों जब आप स्वेटर पहनते हैं तो आपने स्वेटर में देखा होगा थोड़े थोड़े दोस्तों क्या होते हैं, होल टाइप्स होते हैं। ठीक है दोस्तों, जिसमें क्या भर जाती है दोस्तों, एयर भर जाती है। ठीक है दोस्तों, जिससे आपकी क्या हो जाएगी दोस्तों, ऊष्मा को ये आदान प्रदान होने नहीं देते, रोक लेते हैं। ठीक है, तो दोस्तों आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो ऊनी कपड़े हैं होते हैं दोस्तों ऊष्मा के रोधक शोषक होते हैं। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री पर। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर कीजिए दोस्तों क्या होगा। और दोस्तों ऊपर आपको एक आई बटन दिखाई देगा जिस पर क्लिक करके आप इसकी GENERAL SCIENCE की प्लेलिस्ट पर जा सकते हैं, जिसमें आपको प्रीवियस सारे वीडियो मिल जाएंगे। वो वीडियोस आप लोग जरूर देखिए। ठीक है, जिसमें बहुत बढ़िया बढ़िया दोस्तों क्वेश्चन डिस्कस करें हमने GENERAL SCIENCE के। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर कीजिए दोस्तों।
धावन सोडा के एक अणु में कितने अणु मौजूद होते हैं दोस्तों जल के, बताइए। आंसर कीजिए, how many water molecules are present in one molecules of धावन सोडा। दोस्तों जो आपका वॉशिंग सोडा होता है, धावन सोडा होता है, उसमें जल के कितने अणु मौजूद होते हैं दोस्तों बताइए। मैंने कल ही के वीडियो में आपको बताया था। तो दोस्तों आप सभी जानते हैं दोस्तों जो धावन सोडा वॉशिंग सोडा उसका केमिकल फार्मूला क्या होता है, N A two C O three dot ten H two O. ठीक है दोस्तों, तो जल के कितने मॉलिक्यूल होते हैं, दस मॉलिक्यूल होते हैं। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। ये आपका ग्रुप डी का आया हुआ क्वेश्चन है दोस्तों 2018 का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर पर। चलिए आंसर कीजिए, हेलोजनों में सर्वाधिक प्रभावशाली ऑक्सीकरणकर्ता कौन सा है, बताइए। आंसर कीजिए दोस्तों, the most effective oxidiser in halogens is, बताइए दोस्तों क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों। जो आपकी हेलोजन गैस होती है दोस्तों, हेलोजन दोस्तों कौन से समूह में होती है आपकी, सेवनटीन ग्रुप, सत्रहवें समूह में जितने भी आपके एलिमेंट होते हैं दोस्तों सेवनटीन ग्रुप में, वो सारे क्या कहलाते हैं आपके हेलोजन कहलाते हैं, fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine. ठीक है दोस्तों, तो आपसे ये पूछा गया है उसमें से सबसे प्रभावशाली ऑक्सीकरणकर्ता कौन से हैं, तो दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, ऑप्शन सी दोस्तों आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो आपका फ्लोरीन होता है दोस्तों सर्वाधिक प्रभावशाली दोस्तों क्या है, ऑक्सीकरण है। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव पर। चलिए आंसर कीजिए क्वेश्चन नंबर फाइव का। सबसे बड़ी उड़ान रहित पक्षी जो एक महान गति से चल सकती है, बताइए। The largest flightless bird that can walk at a great speed, बताइए दोस्तों। इजी क्वेश्चन है, क्या होगा इसका आंसर। तो दोस्तों आप सभी जानते हैं शुतुरमुर्ग दोस्तों एक बड़ा पक्षी है दोस्तों जो उड़ नहीं सकता और तेज भाग सकता है, तो ऑस्ट्रिच आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। चलिए आंसर कीजिए, नीला थोथा क्या है, what is the blue vitriol, बताइए दोस्तों इसका आंसर क्या होगा। नीला थोथा दोस्तों क्या होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, नीला कशिश भी बोलते हैं दोस्तों। क्या बोलते हैं, नीला कशिश भी इसे बोलते हैं। बताइए दोस्तों क्या हो जाएगा दोस्तों इसका आंसर। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, जो आपका कॉपर सल्फेट होता है C U S O four, ठीक है, ये दोस्तों आपका क्या कहलाता है, नीला थोथा या नीला कशिश कहलाता है। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा इसका केमिकल फॉर्मूला कंप्लीट होता है C U S O four dot five H two O. ठीक है दोस्तों, इसमें जल के कितने मॉलिक्यूल होते हैं, पाँच मॉलिक्यूल होते हैं, ये भी आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन पर। चलिए आंसर कीजिए, एक्वारेजिया किसका मिश्रण है, बताइए। Aqua regia is a mixture of, answer कीजिए दोस्तों, एक्वारेजिया किसका मिश्रण है।
जल्दी से आंसर कीजिए। तो दोस्तों एक्वारेजिया किसका मिश्रण होता है? जो आपका नाइट्रिक एसिड होता है होता है ना दोस्तों एच एन ओ थ्री और आपका दोस्तों हाइड्रोक्लोरिक एसिड एच सी एल दोस्तों, ठीक है। इनका मिक्सचर को दोस्तों क्या बोलते हैं? एक्वारेजिया बोलते हैं दोस्तों, जो किस रेशियो में होता है? एक रेशियो थ्री के रेशियो में दोस्तों मिक्स होता है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी नन, ठीक है दोस्तों। एक्वारेजिया किसका मिश्रण होता है आपका? नाइट्रिक एसिड जो एच एन ओ थ्री और आपके एच सी एल का, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एट का आंसर कीजिए दोस्तों, क्या होगा? निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का सदस्य नहीं है? आंसर कीजिए। Which of the following is a not a member of vitamin B complex? Answer कीजिए, क्या होगा दोस्तों इसका आंसर? तो दोस्तों जो थायमिन होता है दोस्तों किसका केमिकल नेम है? विटामिन बी वन का, ठीक है दोस्तों। राइबोफ्लेविन किसका केमिकल नेम है? विटामिन बी टू का, ठीक है दोस्तों। फॉलिक एसिड आपका दोस्तों कौन से विटामिन का केमिकल नेम है? विटामिन बी नाइन का, ठीक है दोस्तों। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, जो एस्कॉर्बिक एसिड है दोस्तों आपके विटामिन सी का, ठीक है, जो आपका दोस्तों क्या होता है विटामिन सी का क्या है केमिकल नेम है, ठीक है दोस्तों। तो आपका डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों ये सारे विटामिन आपके क्या हैं, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में आते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसको आप लोग याद कर लीजिएगा, इनकी केमिकल नेम भी लर्न कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन पर। चलिए आंसर कीजिए, जिप्सम का रासायनिक नाम क्या है? जल्दी से आंसर कीजिए, आंसर कीजिए। जिप्सम का दोस्तों रासायनिक नाम क्या होता है? Calcium sulphate, C A S O four, ठीक है दोस्तों, C S O four dot two H two O, ठीक है दोस्तों। ये आपका जिप्सम का क्या है दोस्तों, केमिकल फॉर्मूला है दोस्तों। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? कैल्शियम सल्फेट, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। जिप्सम का रासायनिक नाम क्या होता है? Calcium sulphate. और दोस्तों ये आपका केमिकल फॉर्मूला है, इसको भी आप लोग याद कर लीजिएगा जिसको भी याद ना हो, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन पर चलते हैं, आंसर कीजिए जल्दी से। निम्नलिखित में ऐसे किसमें कार्बोहाइड्रेट की न्यूनतम मात्रा होती है? बताइए दोस्तों। Which of the following has the least amount of carbohydrate? Carbohydrate की न्यूनतम मात्रा दोस्तों किसमें होती है? जो आपको ऑप्शन दिए गए हैं बताइए, आलू में, मकई में, केला या मटर में। तो दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, मटर में दोस्तों कार्बोहाइड्रेट की मात्रा बहुत कम होती है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन पर। चलिए आंसर कीजिए, ऊष्मा विकिरणों की गति होती है, बताइए। The speed of heat radiation is, answer कीजिए दोस्तों। जो आपकी ऊष्मा विकिरण की गति होती है दोस्तों उनकी गति प्रकाशीय गति के बराबर होती है, ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आपकी लाइट की स्पीड दोस्तों कितनी होती है? Three into ten to the power eight metre per second. ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर। चलिए बताइए सेरिब्रम किससे संबंधित है? To what is the cerebrum related? Answer कीजिए, सेरिब्रम किससे संबंधित है दोस्तों? तो दोस्तों आपका आंसर क्या हो जाएगा? सेरिब्रम दोस्तों किससे संबंधित है? मस्तिष्क से, मस्तिष्क से, ब्रेन से। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, जो आपका ब्रेन होता है उसके जो दोस्तों आगे का भाग होता है उसको क्या बोलते हैं हम? सेरेब्रम बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, जो आपकी सोचने समझने की शक्ति होती है दोस्तों, याद करने की जो कैपेसिटी होती है वो सेरेब्रम के कारण ही होती है। ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर। चलिए आंसर कीजिए, नीला हरा शैवाल किस समूह में रखा गया है? आंसर कीजिए, in which group is the blue green algae placed? Answer कीजिए दोस्तों, नीला हरा शैवाल दोस्तों किस समूह में रखा गया है? कवक में। ठीक है, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों, जो नीले हरे शैवाल है दोस्तों आपके किस समूह से रिलेटेड है? कवक से, फंगी से। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर। आंसर कीजिए जल्दी से, <clears throat> जल्दी से आंसर कीजिए दोस्तों। किस हार्मोन द्वारा स्पंदन तथा रुधिर दाब बढ़ जाता है? बताइए, कौन से हार्मोन से आपका दोस्तों ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा? आंसर कीजिए दोस्तों। तो दोस्तों आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी। ठीक है, एड्रिनल जो हार्मोन होता है दोस्तों वो क्या कर देता है? आपकी हार्ट की पंपिंग को दोस्तों बढ़ा देता है, जिससे आपका क्या बढ़ जाता है दोस्तों? ब्लड प्रेशर, रुधिर दाब बढ़ जाता है। ठीक है, तो दोस्तों आपका सही आंसर होगा एड्रिनल। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर। चलिए आंसर कीजिए, ऊंचाई पर खाना देर से क्यों बनता है? जल्दी से आंसर कीजिए। Why is food made late at altitude? बताइए दोस्तों, ऊंचाई पर खाना देर से क्यों बनता है? तो दोस्तों आप जानते होंगे ऊंचाई पर जाने पर दोस्तों क्या हो जाता है? वायुमंडलीय दाब दोस्तों घट जाता है, जिससे दोस्तों पानी क्या होता है? कम ताप पर उबलने लगता है। ठीक है दोस्तों, जब आप पहाड़ी पर दोस्तों या आप दाल या चावल कुछ भी बनाते हैं दोस्तों तो क्या हो जाएगा? उधर पर वायुमंडलीय दाब कम होगा, जिससे दोस्तों क्या होगा? पानी आपका जल्दी भाप बनकर उड़ जाएगा और दोस्तों चावल आपके क्या रह जाएंगे? कच्चे रह जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, वायुमंडलीय दाब घट जाता है दोस्तों, इसलिए ऊंचाई पर खाना देर से बनता है। ठीक है, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर <clears throat> चलते हैं, जल्दी से आंसर करेंगे आप लोग। सोडियम को जल में डालने पर कौन सी गैस निकलती है? आंसर कीजिए। ठीक है, which gas is released when sodium is added to water? बताइए दोस्तों इसका आंसर क्या होगा। दोस्तों जब भी आप सोडियम की, ठीक है, जल के साथ रिएक्शन कराएंगे तो दोस्तों क्या बनेगा? आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड बनेगा। ठीक है, और साथ में क्या बनेगी दोस्तों? आपकी हाइड्रोजन गैस बनेगी। ठीक है दोस्तों, इसको आप बैलेंस कर लीजिए तो आपकी दोस्तों रिएक्शन क्या होगी? Two N A two H two O ठीक है, और टू एन ए ओ एच, ठीक है। तो दोस्तों आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। जब भी आप सोडियम की जल के साथ दोस्तों रिएक्शन कराएंगे तो दोस्तों आपकी क्या निकलती है? हाइड्रोजन गैस निकलती है, साथ में, ठीक है, आपका कास्टिक सोडा भी बनता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर कीजिए दोस्तों। <clears throat> कार्बोरेटर किस इंजन में होता है? बताइए, in which engine is the carburettor, बताइए दोस्तों। चलिए पहले तो ये बताइए कार्बोरेटर का दोस्तों वर्क क्या होता है, इसका दोस्तों कार्य क्या होता है कार्बोरेटर का? दोस्तों ये क्या करता है, आपका पेट्रोल और एयर का दोस्तों क्या करता है, मिक्स करने का काम करता है, ठीक है दोस्तों। तो ये आपका किस इंजन में काम करेगा? पेट्रोल इंजन में, ठीक है। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। जो कार्बोरेटर होता है पेट्रोल और हवा को दोस्तों मिक्स करता है और इसका यूज़ दोस्तों पेट्रोल इंजन में किया जाता है, ठीक है दोस्तों। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि डीजल इंजन में क्या यूज़ किया जाता है, तो दोस्तों डीजल इंजन में आपका इंजेक्टर की यूज़ करते हैं, किसका? इंजेक्टर का, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है दोस्तों। डीजल इंजन में दोस्तों किसका यूज़ किया जाता है? इंजेक्टर का यूज़ किया जाता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन पर चलते हैं, जल्दी से बताइए दोस्तों इसका आंसर क्या होगा। दूध किसका उदाहरण है? बताइए, milk is an example of, दूध किसका उदाहरण है दोस्तों? तो दूध, तो आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। दूध आपके इमल्शन का उदाहरण है, ठीक है दोस्तों, जिसको हम पायस भी बोलते हैं, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखना, ठीक है दोस्तों। दूध क्या है? इमल्शन या पायस का उदाहरण है, ठीक है दोस्तों। और फॉर्म जो आपकी है दोस्तों फेन का, जैसे आपकी इसको फॉर्म बोल सकते हैं आप दोस्तों, फॉर्म किस किस का उदाहरण होगा आपका दोस्तों? क्या होगी जो आपकी शेविंग क्रीम होती है, ठीक है, आपका सोडा वाटर होता है दोस्तों, ये आपका फॉर्म के एग्जाम्पल होंगे, ठीक है दोस्तों। जेल के एग्जाम्पल क्या होंगे जल्दी से बताइए। तो दोस्तों जेल के एग्जाम्पल आपका क्या हो जाएगा, जैसे आप दूध दही खाते हैं वो दोस्तों क्या है, जेल का एग्जाम्पल है। पनीर क्या है दोस्तों आपका, जेल का एग्जाम्पल है, ठीक है दोस्तों। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा और ये जरूर ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। दूध दोस्तों किसका उदाहरण है, इमल्शन का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर। चलिए बताइए कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम क्या है, बताइए दोस्तों, आंसर कीजिए। अभी हमने पिछले कुछ क्वेश्चन में डिस्कस किया था ये अभी। बताइए दोस्तों कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम क्या है दोस्तों? कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम क्या हो जाएगा दोस्तों? सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, एन ओ एच दोस्तों इसका केमिकल नेम हो जाएगा। ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम क्या है? सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है दोस्तों। इसका केमिकल फॉर्मूला क्या है? एन ए ओ एच, ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर चलते हैं, जल्दी से आंसर कीजिए। एंगस्ट्रॉम डैश को अभिव्यक्त करता है, बताइए दोस्तों एंगस्ट्रॉम किसकी इकाई है, जल्दी से आंसर कीजिए। एंगस्ट्रॉम दोस्तों किसकी इकाई है?
तो दोस्तों आप सभी जानते होंगे एक एंगस्ट्रॉम बराबर दोस्तों क्या होता है, ten to the power minus ten metre के। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों जो एंगस्ट्रॉम होता है लंबाई को मापने की दोस्तों बहुत एक छोटी यूनिट है, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, ऑप्शन सी लेंथ इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगर आपको दोस्तों सेशन अच्छा लगा है तो आप लोग सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंडों में शेयर करें। ठीक है, अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में दोस्तों ज़रूर बताएंगे, और आप लोग ये भी बताइए कि आपने 20 में से कितने क्वेश्चन सही किए हैं। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों जो भी चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को आप लोग आज ही सब्सक्राइब दोस्तों ज़रूर करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, जिससे आपको आने वाले नोटिफिकेशन प्राप्त हो सकें। ठीक है, और दोस्तों इस वीडियो की पीडीएफ के लिए आपको मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों टेलीग्राम चैनल का नाम है study globe. ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों फिर कल मिलते हैं सेम टाइम सेम प्लेस पर। दोस्तों ख्याल रखिए अपना। ठीक है, थैंक यू, बाय बाय।